मैं जाता हूँ तो मैं देखता हूँ करंचारियों के कमी हैं बैंकों में कमी हैं उनके साथ साथ जन परदिदी जो इसके चुने हुए हुए और जो हमारे अधिकारी है इतने बड़े अधिकारी है मैं देखता हूं कि इनके ऊपर जो हमारे अपर निवंदक करा अधिकारी है नीचे से लेग उपर तक यह सब भी PCS से प्रत्योंती प्रशाय पास करके आते हैं लेकिन जब इनकों बारे में मैं सुनता हूँ तो एक आदमी छोटा सा दरोगा होता है लोग बहुत डरते हैं करें कॉप्रट्री वाले अधिकारी है मुझे लगता है कि ऐसा क्यों तो इनकों भी इस शेत्र में कैसे इनको और अधिकार प्राप्त हो हमारे ये निर्वाचित ऐसे हमारे प्रदिदियों वो कैसे और अधिकार प्राप्त हो ताकि वो इस शेत्र में और आगे काम करें और जहां हमारी जगें खाली है हमारी जो संसाइं हमारी जो रिक्त बड़ी पदे में जाता हूं मैं कभी कहीं जाता हूं किसी जिले में तो 189 वांकर वहां पदे तो उसके अगे अगर चबरासी कैसियर का काम करेगा कैसियर बैनेज प्रबंदक का काम करेगा तो कामों में गुडवत्ता नहीं आ सकती उसमें बहुत तेजी नहीं लाए जा सकती इसलिए और मैं जब देखता हूं हमारे देश के प्रधान मंत्री जी का पहला नारा था कि स्वक्ष भारत पाइद उन्हें मुझे पता नहीं साथ कोई पता रहा था 25,000 रुपए मिलते हैं लेकिन इतनी बड़ी संस्ता हमारी है जो सीधे जुड़ी हुई है रोजी रोटी से लेकर उसके मान सम्माना स्वाहिमान तक ऐसी संस्ताओं को हमारे सचियों है उनको भी मुझे लगता है म उत्तरप्रदेश के अंदर सहकारिता छेत्र में इसके लिए मेरे कहने का उद्देश सिर्व इसलिए है माननी मंत्री जी से भारत सरकार के मंत्री है अगर उत्तरप्रदेश के हमारे सहकारिता मंत्री पुलग का पूरा प्रयास सार्थक प्रयास इस दिसा में चल रहा है करने काम करना चाहिए इसी आगरे निवेदन और बिंती के साथ हमारे केंद्र के मंत्री हैं मैं इसे चाहूंबा कि साहिकारता आगे बढ़ जाए